दोस्तों, ऑनलाइन मीडिया द प्रिंट में हाल ही के दिनों में एक स्टोरी पब्लिश हुई थी। इस स्टोरी के अनुसार Kerala के कोची शहर के पास एक बहुत बड़ा सा बंगला था जो पिछले तेईस सालों से वीरान पड़ा हुआ था। इस बंगला का जो गेट है, दरवाज़ा है या खिड़कियां हैं, वो सब टूटी हुई थी। आसपास के रहने वाले लोगों का कहना था कि उन्होंने कई बार इस घर से पियानो और डोरबेल की बजने की आवाज़ सुनी है। समय के साथ साथ लोग इस घर को एक भूतिया घर बुलाने लगे। लेकिन दोस्तों, इस भूतिया बंगला का राज बाहर आने में ज़्यादा समय नहीं लगा। दरअसल ये तेईस साल से खाली पड़ा बंगला इतना जर्जर हो गया था कि यहाँ अंदर चूहे बिल्ली दौड़ा करते थे, जिनके वजह से कभी-कभी ये आवाज़ें सुनाई देने लगती। लेकिन दोस्तों, ये कोई Kerala की एक घर की कहानी नहीं है। इनफैक्ट Kerala में लगभग 12 लाख से ज़्यादा ऐसे घर हैं जो सालों से खाली पड़े हुए हैं, वो धूल खा रही है और सालों से वहाँ सब तरह के जीव रह रहे हैं सिवाय सिर्फ और सिर्फ इंसानों के। तो दोस्तों, सवाल ये उठता है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों? इसलिए दोस्तों, आज इस वीडियो में इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे और हम देखेंगे कि हम अपने लाइफ में इससे क्या लेसन ले सकते हैं। तो बिना और देरी किए करते हैं इस वीडियो का श्री गणेश। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सागर श्रीदेश और मैं हमारे लाइफ के उन अनछुए पहलुओं पर बात करने की कोशिश करता हूं जो जरूरी तो है लेकिन आजकल की इस शोरगुल की दुनिया में कहीं खो सी गई है। दोस्तों, एक कहावत है कि अगर आप चांद में भी जाएंगे तो वहां आपको कम से कम एक मलयाली तो मिल ही जाएगा। मलयाली दोस्तों यानी कि Kerala के मूल निवासी। Kerala भारत का वो राज्य है जो सबसे ज़्यादा शिक्षित है और वो राज्य जिनकी प्रति व्यक्ति आय भारत के टॉप स्टेट में से है। दोस्तों, Kerala शुरू से ही मोस्ट ऑफ द टाइम एक कम्युनिस्ट गवर्नमेंट के अंडर रहा है। कम्युनिस्ट गवर्नमेंट की फिलॉसफी होती है कि सभी लोगों का संसाधनों पर एक समान मौलिक अधिकार है, इसलिए उनको अधिकतर जो जन सुविधाएं हैं या तो वो फ्री मिल जाएंगी या बहुत ही कम प्राइसेस में मिल जाएंगी। साथ ही कम्युनिस्ट गवर्नमेंट उद्योगों को या फिर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट या फिर प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को ज़्यादा बढ़ावा नहीं देता, क्योंकि ये उनके फिलॉसफी के बाहर है। इस वजह से देखा जाए कि Kerala की जो पड़ोसी राज्य हैं जैसे कि karnataka और तमिलनाडु, अगर उनसे कंपेयर किए जाए तो राज्य की Kerala की जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट है वो बहुत कम है। और इस कम इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की वजह से Kerala के लोग जो एक्चुअली में काफ़ी एजुकेटेड रहे हैं, इंटेलिजेंट रहे हैं और हार्ड वर्किंग रहे हैं, उनको अपने स्टेट में ठीक से रोजगार की अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पा रही थी। और यही कारण है दोस्तों कि Kerala के लोगों ने भारत के दूसरे राज्यों में माइग्रेट करना, पलायन करना शुरू कर दिया। बात है साल 1970 की और उस समय खाड़ी के देशों में तेल का उत्पादन बहुत तेज़ी से बढ़ा और इसलिए वहां पर पढ़े लिखे इंजीनियर्स और वर्कर्स की जरूरत पड़ने लगी। Kerala वासी को ये जो अपॉर्चुनिटी है एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी दिखने लगी और वो विदेशों में खासकर इन खाड़ी के देशों की ओर पलायन करने लगे।
शुरू में ये जो पलायन था वो सबको अच्छा लगने लगा था, उस व्यक्ति को अच्छा लगने लगा क्योंकि उसे बहुत अच्छी एम्प्लॉयमेंट मिल रही थी, उनके परिवारों को, उनके घर वालों को भी बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि उनको फॉरेन से पैसे मिलने लगे और इनसे उनकी जो लाइफस्टाइल है वो काफ़ी डेवलप होने लगी। और साथ ही साथ जो Kerala गवर्नमेंट है उनको भी ढेर सारा फॉरेन रेमिटेंस के नाम से खूब डॉलर्स, खूब फॉरेन मनी उनको मिलने लगे। जब किसी भी कंट्री या किसी भी स्टेट्स में जब विदेश से पैसा आता है तो उनकी अर्थव्यवस्था को बहुत अच्छी फ़ायदा होता है और वो तेज़ी से ग्रो करने लगता है। लेकिन दोस्तों ये जो पर्पल पैच था वो बहुत ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाया। पिछले 20 सालों से ये जो मानव संसाधन यानी कि ह्यूमन रिसोर्स की एक्सपोर्ट इतनी तेज़ी से बढ़ी Kerala से कि ये जो सुनहरा अवसर दिखने वाला चीज़ वो अब एक आपदा में बदलने लग गया है। लोगों ने तेज़ी से पलायन किया और कईयों की पीढ़ी दर पीढ़ी विदेश में ही सेटल होने लगी और यही ट्रेंड आज Kerala की अस्तित्व और सामाजिक ताना-बाना को एक्चुअली में एक खतरे में डाल रहा है। इस भयानक पलायन की वजह से दोस्तों वहां पर 12 लाख से ज़्यादा बड़े-बड़े बंगलोज, मेंशन्स, एस्टेट्स और प्रॉपर्टी आज सूने पड़े हुए हैं, खाली पड़े हुए हैं। वहाँ के हालात को आप इस उदाहरण से समझ सकते हैं कि ये जो पिक्चर में जो आप बिल्डिंग देख रहे हैं वो Kerala के एक गांव में 140 साल पहले लगभग 1880 में बनाया गया था। इस मकान ने लगभग 4 से 5 पीढ़ियां देख ली है। एक समय ऐसा था कि इस घर में एक समय पर कम से कम 50 लोग हुआ ही करते थे, लेकिन आज इस समय मकान में सिर्फ यहाँ 2 ही लोग रहते हैं। परिवार के जो बाकी लोग हैं वो फॉरेन में सेटल हो गए हैं। आप ये जो पिक्चर देख रहे हैं वो अभी हाल में उनके इसी घर में आयोजित एक गेट टुगेदर हुआ था, जहां इनके परिवार के अधिकतर लोग शामिल हुए थे। दोस्तों तो सवाल उठता है कि Kerala में इतनी प्रॉपर्टीज बेकार क्यों पड़ी हैं। दरअसल Kerala में एक बड़ा लग्जरी मकान का मालिक होना एक जरूरत कम और समाज के बीच में अपनी रसूख, अपनी हैसियत का प्रतीक ज्यादा माना जाता है। दोस्तों एक समय जो Kerala के प्रवासी थे, जिन्होंने खाड़ी में Gulf के रेगिस्तान में अपने खून पसीने की कमाई से Kerala में आलीशान मकान बनाया, इस आशा में कि जिंदगी में जब भी एक अच्छा समय आएगा वो यहाँ लौटेंगे और एक सुकून भरा जीवन बिताएंगे। लेकिन दोस्तों उनके आने वाली जो पीढ़ी है वो विदेश में ही पलने बढ़ने लगे, उनको वहीं का एजुकेशन अच्छा लगने लगा, वहीं का लाइफ स्टाइल पसंद आने लगा, जिसके वजह से वो चाहते तो हैं वापस आना, लेकिन वो चाह कर भी वापस लौट नहीं पा रहे हैं। आज इन्हीं में से बहुत सारे मकान खंडहर बन चुके हैं। दोस्तों लोग सवाल ये भी पूछ सकते हैं कि अगर ऐसा है तो मकान मालिक उसे बेच क्यों नहीं देते या फिर उन्हें किराए पर क्यों नहीं डाल देते। इसका जवाब सीधा सरल ये है कि इनमें से अधिकतर मकान जरूरत कम और सामाजिक मान मर्यादा और प्रतिष्ठा पाने के लिए ही खड़ी की गई थी। सो इसको बेचना या Kerala में बंगला ना रहना उनके सामाजिक प्रतिष्ठा को एक्चुअली में एक प्रकार से हर्ट करने के बराबर है। हालांकि हाल के दिनों में कई लोगों ने इसको बेचने की और इससे निजात पाने के बारे में सोचा, लेकिन अब Kerala में स्थिति ये है कि वहाँ पर प्रॉपर्टी के सेलर्स ज़्यादा हैं, बायर्स कोई गिने चुने ही रह गए। और दोस्तों इसी वजह से वहाँ की प्रॉपर्टी की कीमत है अब वो उतनी बढ़ नहीं रही है जैसे उसे बढ़ना चाहिए। टाइम्स ऑफ India की एक रिपोर्ट के अनुसार सेंट्रल Kerala के डिस्ट्रिक्ट में एक आदमी को उनके बच्चों ने लगभग 2 करोड़ दिया, इसलिए क्योंकि वहाँ पर वो घर बना सकें।
उस आदमी ने उस दो करोड़ का एक भव्य आलिशान मकान बनाया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ ही दिनों में उनकी पत्नी का देहांत हो गया और अब वो वहां पर अकेले पड़ गए। इसलिए वो इस प्रॉपर्टी को बेचकर अपने बच्चों के साथ जाना चाहते थे। दोस्तों, ये जानकर आश्चर्य होगा कि उस दो करोड़ की प्रॉपर्टी को उस आदमी ने आनन फानन में सिर्फ एक करोड़ में बेचकर वो अब फॉरेन चले गए और अब वहां पर वो सेटल हो गए। इसके अलावा जहां तक इन मकानों को किराए पर देने की बात है तो अक्सर लोगों की शंका होती है कि जो किराएदार हैं वो इतनी महंगी प्रॉपर्टी को ठीक से मेंटेन नहीं कर पाएंगे, उनकी ठीक से देख रेख नहीं कर पाएंगे। और वैसे भी बात यह है कि उनके इस बड़े बड़े बंगलों के लिए उनके हिसाब से किराया नहीं मिल रहा है एंड that's why उनको लगता है कि वह मकान बंद ही रहे तो ही बेहतर है। दोस्तों, ऐसा भी हुआ है कि बहुत सारे जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो उनके पास जनरेशन के द्वारा इनहेरिट किया गया है और कई प्रॉपर्टी में इतनी कंट्रोवर्सी है कि अब वो प्रॉपर्टी या तो वो लॉक्ड है या फिर वहाँ पर कोई रहने को तैयार नहीं है। तो दोस्तों, वहाँ पर हालात ये है कि वहाँ लोगों ने अपने अच्छे रिटर्न की आशा और सामाजिक प्रतिष्ठा के चक्कर में आलीशान घर बना तो लिए हैं, लेकिन कईयों के आज के समय में आप बैंक बैलेंस देखेंगे तो वो बैंक बैलेंस कुछ और ही कहानी बयान कर रहे हैं। सीधे और सरल भाषा में कहो तो कईयों के लिए उनकी जो प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट है वो आज के समय में एक डेड इन्वेस्टमेंट बनकर रह गई है। Kerala की जो गवर्नमेंट है वो इन बंगलोज को अभी भी वाटर, रोड और क्लीनिंग जैसे फैसिलिटीज दे रही है, लेकिन अब गवर्नमेंट को भी ये सारी फैसिलिटीज देना बहुत महंगा पड़ रहा है। अगर कोई वहां पर रहना भी चाहे तो उसकी पूरी चांसेस हैं कि उनको अपना जो रिमेनिंग लाइफ है वो बिना किसी पड़ोसी के या दोस्तों के सिर्फ अकेले ही गुजारना पड़ेगा। तो दोस्तों, चलिए बात करते हैं कि इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या हो सकता है। हाल ही में Kerala की गवर्नमेंट ने ऐसे सूने पड़े मकानों पर टैक्स लगाने का प्रपोजल दिया था, लेकिन जो एनआरआईज हैं Kerala के वो उनके दबाव के चलते उस प्रपोजल को भी वापस ले लिए। इसलिए दोस्तों, अभी कोई फिलहाल ऐसा पुख्ता हल दिखाई तो नहीं दे रहा है, लेकिन समाज और सरकार को कुछ ना कुछ तो सोल्यूशन निकालना ही पड़ेगा, नहीं तो आने वाले 15-20 सालों में यहाँ सच में सिर्फ और सिर्फ भूत ही रहने को बचेंगे। दोस्तों, इस पर्टिकुलर सिचुएशन से सिर्फ Kerala ही नहीं, पूरे युवा पीढ़ी को भी सचेत रहना चाहिए कि वो जो अपनी मेहनत से पैसे कमाते हैं, जो रिश्तों की बलिदानी के द्वारा जो पैसा कमाते हैं, वो पैसा सिर्फ दिखावा और अच्छे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के चक्कर में ज़बरदस्ती खर्च ना करें। दोस्तों, जहां तक हो सके हम अपने जो मनी है वो मैक्सिमम टाइम लिक्विड्स में रखें और रिटायरमेंट के आसपास हमें क्लैरिटी आएगी कि हमें उस पैसे का क्या करना चाहिए। हमारी ये जो माइंडसेट है कि लोग क्या कहेंगे या फिर कहीं पर इन्वेस्ट कर देने से बहुत अच्छा रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट मिलेगा, तो ऐसा जो माइंडसेट है वो हमें आज भी परेशान करेगा और हमारा आने वाला कल है वो भी हमें कसोटता रहेगा। आज के वीडियो में बस इतना ही। आपका इस बारे में क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।